नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, रूस की सेना ने यूक्रेन पर हमला करने की पूरी तैयारी कर ली है और अमेरिका खुफिया सूत्रों का कहना है कि पुतिन ने यूक्रेन पर हमला करने के लिए अपने कमांडरों को तैयार रहने का आदेश दे दिया है। और इसी बीच रूस यूक्रेन की जंग की आहट से पूरी दुनिया अब सहमी हुई दिखाई दे रही है, जहां यूक्रेन को तीन तरफ से घेर चुकी रूस की सेना अब हमले के लिए पूरी तरह से तैयार हो गई है। वहीं ताजा तस्वीरों में नजर आ रहा है कि यूक्रेन की उत्तरी सीमा पर रूसी सेना की हलचल काफी ज्यादा बढ़ गई है और अब तक की अपनी बैरक में रह रही रूसी सेना ने यूक्रेन के बेहद करीब मैदान में मोर्चा संभाल लिया है। तो चलिए दोस्तों, पूरी खबर आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल दोस्तों, यूक्रेन को तीन तरफ से घेर चुकी रूस की सेना अब हमले के लिए पूरी तरह से तैयार हो गई है और सैटेलाइट से मिली ताजा तस्वीरों में नजर आ रहा है कि यूक्रेन की उत्तरी सीमा पर रूसी सेना की हलचल काफी ज्यादा बढ़ गई है। अब तक अपनी बैरक में रह रही रूसी सेना ने मैदान में मोर्चा संभाल लिया है और इसी बीच यूक्रेन में जंग को रोकने के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन और रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के बीच जल्द ही शिखर बैठक हो सकती है। जहां रूस की सैन्य तैयारी के बीच मैक्सर के सैटेलाइट तस्वीरों से खुलासा हुआ है कि रूस ने बड़ी संख्या में घातक हथियार और सैनिक बेलगोरोड के पश्चिमोत्तर हिस्से सोलोती और वालुयकी में देखे गए हैं और रूस के ये कस्बे यूक्रेन की सीमा से मात्र 35 किलोमीटर की दूरी पर हैं। और इस मैक्सर सैटेलाइट ने पाया है कि रूसी सेना की पहले की तैयारी और अब की तैयारी में काफी ज्यादा बदलाव आया है और अब तक रूस ने ज्यादातर हथियारों को अपने प्रशिक्षण वाले में तैनात कर रखा था। और यही नहीं, रूस के कुछ हथियार तो यूक्रेन की सीमा के पास मात्र 15 किलोमीटर की दूरी पर तैनात हैं और सोशल मीडिया में वायरल हो रहे वीडियो में रूस के करीब 200 टैंकों ने यूक्रेन की सीमा से मात्र 5 किलोमीटर की दूरी पर जाते हुए भी देखे गए हैं और यूक्रेन की सीमा पर जा रहे टैंकों पर जेड लिखा हुआ भी दिखाई दिया है और इससे साफ संकेत मिलते हैं कि इन्हें लड़ाकू यूनिट के रूप में बनाया गया है। और इसी बीच रूस ने रविवार को यूक्रेन की उत्तरी सीमाओं के पास सैन्य अभ्यास को और बढ़ा दिया है। वहीं पूर्वी यूक्रेन में सैनिकों और रूस समर्थित अलगाववादियों के बीच लगातार दो दिन हुई गोलीबारी से हमले की आशंकाएं और बढ़ गई हैं। उधर यूक्रेन के राष्ट्रपति ने संघर्ष विराम की अपील की है और बेलारूस के रक्षा मंत्री विक्टर ख्रेनिन ने कहा है कि यूक्रेन को लेकर बढ़ते तनाव के कारण रूसी सैनिकों के साथ उनके देश का संयुक्त अभ्यास जारी रहेगा। जहां पहले के कार्यक्रम के मुताबिक यह अभ्यास रविवार को खत्म होना था और यूक्रेन की उत्तरी सीमा बेलारूस से लगती है, जहां वाहनों से पहुंचने में तीन घंटे का समय लग जाता है। और रूसी सैनिकों की मौजूदगी से पश्चिमी देशों को आशंका ये है कि यूक्रेन की राजधानी कीव में रूसी सैनिक आसानी से घुसपैठ कर सकते हैं। और कीव की आबादी करीब 30 लाख है और पश्चिमी देशों के नेताओं ने ये आगाह किया है कि रूस अपने पड़ोसी देश यूक्रेन पर कभी भी हमला कर सकता है और उसने सीमा के तीनों तरफ लगभग एक लाख पचास हजार सैनिकों, युद्धक विमानों और अन्य साजो सामानों की तैनाती भी कर रखी है। और रूस ने शनिवार को पड़ोसी देश बेलारूस में परमाणु हथियारों और पारंपरिक युद्धाभ्यास को अंजाम दिया है और काला सागर तट के पास भी रूस के नौ सैनिकों ने अभियान में हिस्सा लिया है। वहीं अगर रूस यूक्रेन पर हमला करता है तो इसका भारत पर भी गंभीर असर पड़ेगा, जहां रूस और बेलारूस की रणनीति से पूरे इलाके में भय का माहौल है और आज की दुनिया एक दूसरे से जुड़ी हुई है और अगर युद्ध शुरू हुआ तो भारत के शेयर बाजार भी धराशायी होंगे और यही हमले के जवाब में पश्चिमी देश रूस के खिलाफ कड़े प्रतिबंध भी लगाएंगे, जिससे रूस और भारत के बीच हथियारों की आपूर्ति भी बाधित हो सकती है। जहां एक तरफ भारतीय सेना के पास 60 से 70 फीसदी हथियार रूसी मूल के हैं और भारत को अभी हाल ही में S four hundred air defence system मिला है, जो अमेरिका लगातार जोर दे रहा है कि भारत यूक्रेन संकट में अपना रुख स्पष्ट करे और भारत ने कूटनीति के जरिए संकट के समाधान पर जोर दिया है। और भारत ने इसी खतरे को देखते हुए सभी गैर जरूरी लोगों को यूक्रेन से चले जाने की सलाह दी है। और इसके अलावा तेल के दाम आसमान छू सकते हैं, जो अभी बिना युद्ध शुरू हुए ही 90 डॉलर प्रति बैरल तक पहुंच चुके हैं। और एक अन्य बड़ा खतरा यह है कि रूस पर अमेरिकी प्रतिबंध लगने के बाद रूस चीन के और ज्यादा करीब जा सकता है और जिससे भारत की परेशानी सीमा पर बढ़ सकती है। और यही नहीं, अमेरिका का ध्यान अब चीन से हटकर यूरोप की ओर भी बढ़ सकता है, जो भारत और ताइवान के हित के लिए बिल्कुल ठीक नहीं होंगे। अब आप लोगों का क्या कहना है रूस और यूक्रेन के विवाद पर, कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आप सभी तक डिफेंस की खबरें पहुंचती रहें। धन्यवाद।